Good morning friends, GNM second year का मैं अगले टॉपिक के बारे में बात करूंगा, मेडिकल सर्जिकल फर्स्ट का अस्थमा। अस्थमा क्या है, आप जो ऊपर पिक्चर दिखाई दे रहा है उससे भी आपको कुछ अंदाज़ा मिल चुका होगा कि अस्थमा जो है श्वास संबंधी एक बीमारी है जो कि फेफड़ा से रिलेटेड है। इसमें क्या होता है, सांस लेने में बहुत ज़्यादा तकलीफ होता है और ये श्वास संबंधी बीमारी है। आपको अच्छे से मालूम है कि हमारे देश के हवाएं जो हैं, जो बड़े-बड़े शहरों हैं, जो मेट्रोपॉलिटन सिटी है, उस वहाँ की हवाएं जो है पॉल्यूशित हो, दूषित हो चुकी है, जिसके चलते जो श्वास संबंधी बीमारियां हैं, अस्थमा हो गया, इन टाइप की बीमारियां बहुत ज़्यादा तेज़ी से फैल रहा है, जिसके चलते व्यक्तियों को सांस लेने में दिक्कत हो रहा है। श्वास संबंधी समस्याएं दिन पर दिन क्या हो रहा है, बढ़ते जा रहा है। <clears throat> क्योंकि आपको हमारे जो शरीर है उसको चाहिए ऑक्सीजन, और ऑक्सीजन कहाँ से मिलेगा, हमको हवा से। जितने भी हवा है वो क्या हो चुकी है, दिन पर दिन दूषित होते जा रही है। उसमें कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा और, और एयर की मात्रा बढ़ते जा रहा है और ऑक्सीजन की मात्रा घटते जा रहा है। लेकिन हमारे शरीर को क्या चाहिए, ऑक्सीजन चाहिए, जिसकी सब, जिसकी पूर्ण मात्रा में बड़े-बड़े शहरों में नहीं मिल पा रहा है, जिसके चलते आपको इस समस्याएं बढ़ते जा रही है, जिसके चलते दामा और, और भी विभिन्न प्रकार के रोगों आपको, रोग आपको दिन पर दिन फैलते जा रहा है स्वास्थ्य संबंधी। जो अस्थमा होता है ये दो तीन टाइप का होता है, जैसे एलर्जी का अस्थमा। किसी एलर्जी का अस्थमा का मतलब कि किसी किसी व्यक्ति को किसी चीज़ से एलर्जी होता है, किसी को डस्ट से एलर्जी होता है, किसी को आपको मौसम से एलर्जी होता है, किसी को पानी, किसी को आपको तप, धूप से एलर्जी होता है, यानी विभिन्न प्रकार की एलर्जियां होती हैं हर आदमी को। तो जिस आदमी को जिस टाइप धुआं से एलर्जी होता है, जिस आदमी को जिस चीज़ से एलर्जी होता है, उससे उसको क्या होता है, सांस लेने में तकलीफ होने लगता है, तो उसको हम लोग एलर्जी का अस्थमा कहते हैं। कुछ होता है नॉन एलर्जी का अस्थमा जो कि हमेशा आपको रहता है। उसके बाद ऑक्यूपेशनल अस्थमा, एक्सरसाइज, ब्रोंकोडाइटिस, यानी विभिन्न प्रकार के अस्थमा होते हैं। अस्थमा का लक्षण क्या होता है, अस्थमा में होता है कि आपको अस्थमा में होता क्या है, आपको सांस लेने में तकलीफ होती है, घबराहट होता है, घर घर की, की आवाज़ आती है, खांसी आती है, सीने में जकड़न महसूस होता है, सांस फूलने लगता है। आप जब किसी से बातें करते हैं तो बात करने में क्या होता है, आपको कठिनाई होती है, चिंता होती है, घबराहट होती है, आपको बहुत जल्दी थकान महसूस होने लगता है। क्योंकि अस्थमा जो क्या करता है, आपको सांस लेने में ही तकलीफ करता है, जिसके चलते सांस लेने में तकलीफ के चलते आपको जितने भी कॉम्प्लिकेशन है अपने आप आने चालू हो जाता है। इसके कारण क्या है? इसके कारण है आपको तो एक तो अनुवांशिक हो गया, जिसे माता पिता के चलते हो गया। दूसरा आपको बैक्टीरियल वायरल संक्रमण भी होता है, इसके चलते भी आपको गले में क्या होता है, इन्फेक्शन होता है, जिसके चलते आपको दमा की शिकायत हो जाता है। दूसरा बचपन में इम्यून सिस्टम की कमजोरी, जैसे बचपन में आपने सुना होगा किसी किसी बच्चा आपको निमोनिया से ग्रसित रहता है, तो ऐसे व्यक्ति जब बड़ा होता है तो उसको भी दमा की शिकायत बना रहता है। चाहे जिसको इम्यून सिस्टम कमजोर होता है उसको क्या होता है, दमा का ज़्यादा शिकायत होता है, क्योंकि शरीर की जो प्रतिरोधक क्षमता होती है वो प्रॉपर तौर पर शरीर को प्रोटेक्ट नहीं कर पाती। जिसका शरीर की प्रतिरोधक क्षमता कमजोर होती है वो शरीर को प्रोटेक्ट नहीं कर पाती है, जिसके चलते व्यक्ति को दमा की शिकायत आने की संभावना बढ़ जाता है, सांस संबंधी समस्याएं आपको बढ़ जाता है। आप इसको कैसे परीक्षण करेंगे? पहले तो हम लोग इसको एक सिंपली फिजिकली टेस्ट कर लेते हैं, उसको देखते हैं पेशेंट को क्या-क्या परेशानियां हो रही हैं। उसके बाद इसको हम लोग फेफड़ा का चेक करते हैं स्पायरोमेट्री के द्वारा। स्पायरोमेट्री के द्वारा देखा जाता है कि व्यक्ति कितना मात्रा में एयर, एयर को ले रहा है और कितना मात्रा में छोड़ रहा है। उसके बाद पीक फ्लो को देखते हैं। पीक फ्लो एक मीटर होता है जो भी बताता है कि फेफड़ा का जो, जो फेफड़ा होता है वो कितना एयर को अपने अंदर खींच रहा है और कितना छोड़ रहा है, इससे पता चलता है। Nitric oxide test, nitric oxide में देखा जाता है कि जो एयर है, एयर के अंदर कितने नाइट्रिक ऑक्साइड की मात्रा है। क्योंकि नाइट्रिक ऑक्साइड क्या करता है, ये गले को इन्फेक्शन, इन्फेक्शन करता है, संक्रमित करता है। इसलिए एयर में यदि बहुत ज़्यादा नाइट्रिक ऑक्साइड की मात्रा ज़्यादा होगा तो आपको दमा की शिकायत हो जाएगा। उसके बाद फेफड़े का सीटी स्कैन करते हैं, एम आर सीटी स्कैन करते हैं, एक्सरे करते हैं, फिर एलर्जिक टेस्टिंग करते हैं। एलर्जिक टेस्टिंग इसलिए किया जाता है कि इसमें कि व्यक्ति को किन चीज़ से एलर्जी है, जिस चीज़ से एलर्जी होगा उसको उससे दूर बनाए रखा जाएगा ताकि वो पेशेंट इन बीमारियों से बचे। नहीं तो जिसको जिस चीज़ से एलर्जी होगा उसको कितना भी आप ट्रीटमेंट दीजिएगा उसको फिर भी वो बीमारी आ जाएगा, क्योंकि एलर्जी ऐसी बीमारी जल्दी जाती होती नहीं है। उसके बाद स्पुटम देखा जाएगा। स्पुटम इसलिए देखा जाएगा कि आपके फेफड़े में कोई इन्फेक्शन है तो किस टाइप का इन्फेक्शन है, आपका डब्ल्यू बी सी चेक किया जाएगा। आर.